हमारा है Television By Roald Dahl करके, आ, ये जो पूरी पोएम है ये Television के ऊपर है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, लंबी पोएम भी है। चलिए देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले बोल दूं, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है, और इस बेल आइकन को भी ज़रूर हिट करें ताकि आपको हमारे हर हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। अब देखते हैं थोड़ा सा बैकग्राउंड। इस जो पूरी पोएम में जो पोएट है वो ये बोल रहा है बार बार कि जो टीवी है, टीवी बड़ा ही ख़राब चीज़ है, टीवी से बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, टीवी की वजह से बच्चों को बहुत ज़्यादा नुकसान है और बच्चों को टीवी ना देख के उनको बुक्स पढ़नी चाहिए, ठीक है। तो जो पूरा एम्फेसिस है इस चीज़ के ऊपर है कि आप किताबें पढ़ो, किताबें पढ़ो, किताबें पढ़ो और टीवी मत देखो। टीवी एक बहुत बड़ी बीमारी है, टीवी से जो बच्चों का दिमाग ख़राब हो जाता है, ओवरऑल उनकी हेल्थ ख़राब हो जाती है, ओवरऑल उनकी जो ब्रेन की डेवलपमेंट है वो नहीं हो पाती। तो अगर मैं समराइज़ करूं तो ये है कि पोएट ने पूरी ही पोएम में Television की बहुत ज़्यादा बुराई करी है और उसने बहुत एनकरेज करा है चिल्ड्रन को बुक्स पढ़ने के लिए कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बुक्स पढ़ने में बिताना चाहिए रेदर देन टीवी देखने में, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं स्टैंजा बाय स्टैंजा। तो पहले ये है, the most important thing we have learned so far as children are concerned is never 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 let them near your television set, और better still just don't install the idiotic thing at all. तो मतलब बार बार ये इस पूरे उसमें ये बोल रहा है कि जो बच्चे हैं उनको कभी भी आप टीवी मत देखने दो, ठीक है, अपने घर में आप टीवी लगाओ ही मत, उन बच्चों को टीवी बिल्कुल मत देखने दो। और सबसे अच्छा ये हुआ कि इस चीज़ को, टीवी को अपने घर में लगाओ ही मत, इंस्टॉल ही मत करो, ठीक है, इस चीज़ को घर में रखो ही मत। फिर पोएट क्या कहता है, in almost every house we have seen, we have watched them gaping at the screen. मतलब कह रहा है मैंने हर घर में ये देखा है कि जो बच्चे हैं टीवी पे मतलब आंखें गड़ा गड़ा के देखते हैं। गेपिंग का मतलब ये आंखें गड़ा गड़ा के देखना। They loll and slop and lounge about and stare until their eyes pop out. Loll and slop and lounge about का मतलब यह है कि एकदम से बिल्कुल, हाँ, जैसे हम टीवी देखते हैं ना, सोफे पे एकदम लेट जाते हैं, फिर धीमे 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 करके हम पूरा बेड पे लेट जाते हैं, एकदम स्लॉप हो जाते हैं। स्लॉप मतलब पूरी तरीके से कभी लेट जाते हैं, कभी टेढ़े मेढ़े होकर बैठ जाते हैं, कभी सोस आ जाते हैं। तो कह रहा है मैंने इस तरह से देखा है बच्चों को टीवी देखते हुए, ठीक है, और इस, इस तरह से आंखें गड़ा गड़ा के देखते हैं जिससे आंखें पूरी उनकी बाहर निकल आए इस तरीके से। मतलब कहने का मतलब यह है कि बच्चे बहुत ज़्यादा टीवी देखते हैं और बहुत ज़्यादा आंखें गड़ा गड़ा के देखते हैं, ठीक है। वो कह रहा है मैंने पिछले हफ्ते ही बहुत सारे बच्चों को देखा था, डजन आई बॉल्स का मतलब है बहुत सारे बच्चों को फ्लोर पे लेटे हुए देखा था और टीवी देख रहे थे। तो फिर ये यहाँ पे एक वो बता रहा है इंसिडेंट। फिर they sit and stare and stare and sit until they are hypnotized by it. वो कह रहा है बैठ के टीवी देखते रहते हैं, आंखें गड़ा गड़ा के देखते हैं, स्टेयर करते हैं और ऐसे देखते हैं ऐसे किसी ने उनको हिप्नोटाइज कर दिया और टीवी ने उनको हिप्नोटाइज कर दिया है, ठीक है। ऐसे देखते हैं जैसे कोई ड्रंक आदमी होता है, ठीक है। जब लोग आ, ड्रिंक कर लेते हैं ना, ठीक है, कोई मतलब जैसे अगर आप अल्कोहल बहुत ज़्यादा पीते हैं, जो लोग शराब बहुत ज़्यादा पीते हैं, तो उनका जो माइंड है वो थोड़ा सा क्या हो जाता है, ऐसा लगता है जैसे हिप्नोटाइज हो गया, माइंड उनके कंट्रोल में नहीं है, कोई और चीज़ उनको चला रही है। तो ऐसी वो बच्चों के बारे में बोला, जब टीवी देखते हैं तो ऐसे लगता है ड्रंक हो गए हैं, ये टीवी ने इन, इनका पूरा दिमाग बिल्कुल खराब कर दिया है, अपनी तरफ हिप्नोटाइज कर लिया है। फिर with all that shocking ghastly junk, ठीक है, घैसली मतलब होता है हॉरर, मतलब फुल ऑफ हॉरर। तो बार बार ये बोल रहा है कि किसको बोल रहा है ये घैसली जंक, ये टीवी को बोल रहा है कि जो टीवी है ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा शॉकिंग मतलब हॉरर से भरा हुआ है, ठीक है, इतना ज़्यादा खराब है और बिल्कुल जंक है, जंक मतलब बिल्कुल बेकार चीज़ है टीवी। तो मतलब टीवी से इसकी बड़ी नफरत है पोएट की, यहाँ पे ये दिख रहा है हमें बार बार। Oh yes we know it keeps them still but they don't climb out the window sill, they never fight or kick or punch. अब वो थोड़ा सा ये बता रहा है कि हाँ, लोग कहते हैं कि ज़्यादातर पेरेंट्स क्या कहते हैं, जैसे बच्चे टीवी देख रहे हैं तो कोई अच्छी बात है, टीवी देख रहे हैं तो कोई बात नहीं है, टीवी इनको शांत रखता है, नहीं तो बच्चे क्या होता है इधर उधर भागते रहते हैं, ना ही वो और टीवी की वजह से ये जाके खिड़की से बाहर भी नहीं कूदते, उल्टी सीधी हरकतें नहीं करते, शरारतें नहीं करते, ना ही सड़क पे जाके लड़ते हैं, ना किक करते हैं, ना पंच करते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से ये पोइट बता रहा है कि जो पेरेंट्स क्या कहते हैं कि बच्चे क्यों, बच्चे टीवी देख रहे हैं उसके बेनिफिट क्या है। बेनिफिट ये है कि बच्चे लड़ाई नहीं करते, सड़क पे नहीं जाते हैं, सामने बैठे रहते हैं टीवी के, अपना टाइम इधर उधर फालतू चीज़ों में ही लगाते हैं, एटलीस्ट आराम से बैठे हुए रहते हैं, पेरेंट्स को परेशान तो नहीं करते, ठीक है। तो ये थोड़ा सा पेरेंट्स का वर्जन है। They leave you free to cook the lunch and wash the dishes in the sink, ठीक है। अभी वो एक चीज़ और फिर वही पेरेंट्स की बात है कि चलो ठीक है, अब माएँ क्या करती हैं, जो मदर होती हैं, बच्चे शांति से टीवी देखते रहते हैं, वो आराम से अपना काम करती हैं, फिर माँ को परेशान नहीं करते। तो ये पेरेंट्स का वर्जन है, ठीक है। लेकिन अब फिर ये पोइट क्या कह रहा है, पोइट फिर कह रहा है but did you ever stop to think to wonder just exactly what this does to your beloved tot, tot मतलब चाइल्ड। वो कह रहा है कि कभी पेरेंट्स को बोल रहा है, बोल रहा है यहाँ पे कि क्या आपने कभी सोचने की कोशिश करी है, ठीक है आप ये सब कह रहे हो कि बच्चे हमारे खराब काम नहीं कर रहे, नॉटी नहीं कर रहे, ये नहीं कर रहे, बट इसका इम्पैक्ट कितना आ रहा है आपके बच्चों के ऊपर, कितना खराब कर रहा है जो टीवी आपके बच्चों को, ये क्या कर रहा है टीवी खराब। It rots the sense in the head, it kills imagination dead, it clogs and clutters up the mind, it makes a child so dull and blind. ठीक है, वो कह रहा है कि जो बच्चे की सारी इमेजिनेशन है वो खत्म हो जाती है, उसका जो माइंड है बिल्कुल ही कचरे से भर जाता है, ठीक है, बच्चा एकदम डल हो जाता है, ब्लाइंड हो जाता है। डल ब्लाइंड का मतलब यह है कि उसकी अपनी क्रिएटिविटी, उसकी अपनी खुद की रियल अंडरस्टैंडिंग है वो डेवलप नहीं होती, वो सिर्फ टीवी में फिक्शन वर्ल्ड में जीता रहता है, उसकी इंटेलेक्ट डेवलप नहीं होती, उसका आईक्यू डेवलप नहीं होता, उसका जो खुद की रियल इंटेलिजेंस है वो डेवलप नहीं हो पाती, उसका दिमाग टीवी खराब कर देता है। इस तरीके से यहाँ पे मेंशन किया है। He can no longer understand a fantasy या fairy land, his brain become so as soft as cheese, his powers of thinking rust and freeze. फिर वो यहाँ पे वही बोल रहा है कि क्या कहते हैं, वो हमेशा बच्चा जो है ना मतलब एक इमेजिनेटिव वर्ल्ड में रह रहा है और रियल में जब कोई एक पोएम आती है या कोई फैंटेसी पोएम का मतलब यहाँ पे फैंटेसी वर्ल्ड की बात और फेरी लैंड की बात यहाँ पे ये कर रहा है, जो ये कह रहा है ना poet, he can no longer understand a fantasy या फेरी लैंड। मतलब जब कभी सच में कोई पोएम पढ़ता है वो बच्चा तो उसको पोएम समझ ही नहीं आती क्योंकि वो अपना एक टीवी में वर्चुअल रियलिटी में जी रहा होता है, ठीक है। His brain becomes as soft as cheese. As soft as cheese का मतलब यहाँ पे ये है कि जो उसका जो ब्रेन है इतना सॉफ्ट हो जाता है कि उसको पता ही नहीं चलता कि क्या चीज़ रियलिटी है और क्या चीज़ इमेजिनेशन है, वो डिफरेंस ही नहीं कर पाता इमेजिनेशन और रियलिटी में। तो यहाँ पे ये मतलब है as soft as cheese. His power of thinking rust and freeze. Rust मतलब होता है जंग लग जाता है उसके दिमाग में बच्चे के, ठीक है ना, वो सोच ही नहीं पाता, उसका दिमाग चलता ही नहीं है, खाली देख रहा है, दिमाग बिल्कुल उसका बंद हो जाता है, ठीक है। All right you will cry, all right you will say, but if you take the set away, ठीक है। अब ये यहाँ पे बोल रहा है कि ठीक है, अभी वो बोल रहा है कि टीवी अगर मैं हटा दूं तो क्या होगा, अगर मैं टीवी हटा दूंगा तो बच्चे ठीक है रोएंगे, ठीक है, क्या करेंगे बच्चे, अगर हम टीवी हटा देंगे तो क्या करेंगे बच्चे, रोना शुरू कर देंगे। फिर ये पेरेंट्स को बोल रहा है कि अगर मैं टीवी हटा देता हूं, अगर आप बच्चों का टीवी हटा दोगे तो क्या होगा, बच्चे क्या करेंगे, रोएंगे तो सही, ठीक है। What shall we do to entertain our darling children, please explain. फिर अब ये पेरेंट्स बोल रहे हैं पोएट को कि अच्छा एक बात बताओ, अगर हम ये टीवी हटा दें तो अपने बच्चों को हम कैसे एंटरटेन करें फिर, ठीक है। तो फिर अब पोएट आंसर दे रहा है पेरेंट्स का, we will answer this by asking you what use the darling ones to do, how they keep themselves contented before the monster was invented. यहाँ पे बोल रहा है जब टीवी नहीं था, पेरेंट्स को बोल रहा है पोएट, जब टीवी नहीं था तो क्या करते थे, ये मॉन्स्टर का मतलब यहाँ पे टीवी से ही है, जब ये टीवी नहीं था तो उस टाइम पे पेरेंट्स क्या करते थे, उस टाइम बच्चों को कैसे एंटरटेन करते थे, तो वैसे ही आप एंटरटेन करो, ठीक है। फिर ये बोल रहा है पेरेंट्स को, have you forgotten, don't you know, we will say it very loud and slow, they used to read, read, read and read and read, read and then proceed to read some more. Great Scott Gazox. वो अब पोएट बोल रहा है, पता क्या करते थे वो जब टीवी नहीं था तो आपके जो बच्चे थे उस टाइम के जो बच्चे थे क्या करते थे, रीड करते थे, बुक्स पढ़ते थे, they used to read books. तो पेरेंट्स को बोल रहा है कि आप भी अपने बच्चों को हैबिट डालो बुक्स पढ़ने की, ना कि टीवी देखने की, ठीक है। One half their lives was reading books, the nursery shelves held books galore, books cluttered up the nursery floor, and the in the bedroom by the bed more books were waiting to be read. ठीक है, अब वो क्या कह रहा है, उस टाइम पे जो पहले के टाइम पे जब ये टीवी नहीं था तो आधे से ज्यादा जो बच्चों का रूम था ना किताबों से भरा रहता था, पूरे हर जगह किताबें होती थी, टीवी बेडरूम में भी, बेड पे भी, हर जगह सिर्फ और सिर्फ किताबें होती थी, ठीक है। और किताबें किस किस चीज की थी, ड्रैगन्स की, जिप्सी की, क्वींस की, वेल्स की, ट्रेजर आइल्स, ठीक है, डिस्टेंस स्टोरी, अलग अलग बुक्स की बात बता रहा है कि उस टाइम पे जब लोग टीवी देखते थे तो किस तरह की बुक्स होती थी, ठीक है। स्मगलर्स की बुक होती थी, पायरेट्स की बुक होती थी, सेलिंग शिप्स की होती थी, कैनिबल्स की होती थी, ठीक है।
तो <clears throat> staring away at something hot, good gracious the younger one had Patrick's daughter, ये सारी जितनी भी यहाँ बातें कर रहा है ये सारी बुक्स की बातें कर रहा है। वो ये बता रहा है पोएट, जिस टाइम पे टीवी नहीं था उस टाइम पे ये सारी बच्चे इस तरह की बुक्स पढ़ते थे, ये सारी बुक्स के नाम है अलग अलग बुक्स के, तो ये सारी बुक्स हम पढ़ते थे जब टीवी नहीं था। तो आंसर दे रहा है पेरेंट्स को कि टीवी जरूरी नहीं है, टीवी नहीं होता था तो लोग बच्चे बुक्स पढ़ सकते हैं, उस टाइम पे बच्चे बुक्स पढ़ते थे और ये ये सारी बुक्स पढ़ते थे। ये इसने एग्जाम्पल दिया है इस पूरे पैराग्राफ में, ठीक है। Those children living long ago, मतलब वही पुरानी वही बता रहा है उस टाइम के जो चिल्ड्रन थे। So please, oh please, we beg we pray, go throw your TV set away. फिर ये बोल रहा है पोएट पेरेंट्स को कि उस टाइम पे भी बच्चे थे जो बिना टीवी के रहते थे, बुक्स पढ़ते थे। तो अब मैं आपसे बोलता हूं पेरेंट्स से कि जाके ये इन बच्चों का जो टीवी, जो आपने टीवी दिखा रहे हो ना आज के बच्चों को, उनको टीवी हटा दो, वहां से हटा दो टीवी बिल्कुल, अब जरूरत नहीं है टीवी की, उनको बोलो किताबें पढ़ें। और फिर वो बोल रहा है and its place you can install a lovely book shelf on the wall, किताबें लेके आओ, बुक शेल्फ लगाओ, बच्चों को बुक्स पढ़ने को बोलो, ठीक है, अलग अलग तरीके की बुक्स लाओ, ठीक है। और the screams and yells, the bites and kicks on children hitting you with sticks. यहाँ पे क्या बोल रहा है, कह रहा है कि हो सकता है तुम्हारे बच्चे बहुत ज्यादा जिद करें कि मम्मी पापा ये टीवी क्यों हटा दिया, ठीक है, तुम्हें काटे, तुम्हें किक करें, ठीक है, तुम्हें हो सकता है एक छोटे डंडे से भी पिटाई करे तुम्हारी, जैसे बच्चे करते हैं प्यार में। तो कहता है हो सकता है तुम्हारे जो बच्चे हैं तुम्हारी इस चीज से सहमत ना हो, एग्री ना करें, ठीक है, बहुत ज्यादा रोएं, पिटें, काटें, किक करें तुम्हें, लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, हफ्ते दो हफ्ते में वो सब ठीक हो जाएंगे। थोड़े दिन रोएंगे, एक दिन रोएंगे, दो दिन रोएंगे, लेकिन हफ्ते दस दिन में, पंद्रह दिन में तुम्हारे बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, उनकी ये हैबिट हट जाएगी टीवी देखने की। जब कुछ नहीं होगा ना, और having nothing else to do, they will now begin to feel the need of something to read. जब कुछ नहीं मिलेगा उन्हें, दस दिन, पंद्रह दिन, बारह दिन जब टीवी नहीं रहेगा तो इन the end उनके पास कोई ऑप्शन नहीं पड़ेगा, तो क्या करेंगे वो, किताबें पढ़ेंगे, रीड करेंगे बुक्स को, ठीक है। The, you will watch the slowly growing joy that fill their hearts. They will grow so keen. They will wonder what they have ever seen in that ridiculous machine. ठीक है, अब फिर वो क्या बोल रहा है, वो कह रहा है धीमे धीमे जब वो किताबें पढ़ेंगे तो उनका जो हार्ट है, it will fill, जो उनका हार्ट है बहुत खुश हो जाएगा, वो बहुत ग्रो करेंगे, उनका माइंड ग्रो करेगा, उनकी ओवरऑल पर्सनैलिटी ग्रो करेगी किताबें पढ़ने से। और फिर उनको याद आएगा कि वो इतनी बेकार चीज थी, रिडिकुलस मशीन क्या है, मतलब टीवी की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि तब उनको लगेगा कि हम जो टीवी देखते थे कितनी बेकार चीज देख रहे थे हम, ठीक है। और फिर बाद में जब वो टीवी देखेंगे तो उनको उस टीवी से क्या होगी, नफरत होगी, ठीक है। तो ये बता रहा है जब एक बार अच्छी चीज पकड़ लेंगे वो, तो वापस जब वो खराब चीज पाएंगे तो उनको मालूम पड़ेगा कि वो चीज कितनी खराब है, कितनी बेकार चीज है, ठीक है। And later each and every child will love you more for what you did. और बाद में जब वो किताबें पढ़ेंगे, बड़े होंगे लाइफ में, जब कुछ अच्छा अचीव करेंगे, सक्सेसफुल होंगे, तब उन्हें तब वो बोलेंगे कि अपने पेरेंट्स को कि आपने, आपको thanks करेंगे कि पेरेंट्स आपने बहुत अच्छा किया, हमारे रूम से टीवी हटा दिया और वहां पे सारी की सारी क्या फील्ड कर दी आपने, रूम में किताबें फील्ड कर दी। तो तो गाइज ये था वीडियो। अच्छा मैं एक चीज बता देता हूँ, ये वीडियो यहाँ खत्म हो, हो रहा है, पोएम खत्म हो रही है। ये तो पोएट का व्यू था। पोएट पूरी पोएम में टीवी का क्या है, बिल्कुल कंप्लीटली अगेंस्ट में है, ठीक है। ये कहता है टीवी बहुत खराब है, टीवी नहीं देखना चाहिए, सिर्फ बच्चों को क्या पढ़ना चाहिए, किताबें पढ़नी चाहिए। अभी मेरा पर्सनल ओपिनियन यहाँ पे ये है कि मैं मानता हूँ जो टीवी है वो एक टूल है, ठीक है। वो क्या है, एक टूल है, साइंटिफिक टूल है, साइंस का दिया हुआ एक टूल है। तो ये टीवी खराब नहीं होता, ये डिपेंड करता है कि आप उस टूल को यूज कैसे करते हो, ठीक है। जैसे कि अभी न्यूक्लियर एनर्जी है, न्यूक्लियर एनर्जी खराब नहीं है, न्यूक्लियर एनर्जी से बम बनाओगे तो बहुत खराब है, लेकिन न्यूक्लियर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी भी बनती है, लाइट भी बनती है। तो साइंस तो आपको टूल देता है, आप उसको यूज कैसे करते हो ये आप पे डिपेंड करता है। तो अगर मॉडरेशन में टीवी देखा जाए, ठीक है, तो वो टीवी खराब नहीं है, वो टीवी भी अच्छा है। तो मैं इस बात से पोएट की सहमत नहीं हूँ, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि पोएट की जो अंदर इतनी हेटरेट है टीवी को लेके और बुक्स को इतना एनकरेज कर रहा है, तो ऐसा नहीं है कि टीवी बहुत खराब है, लेकिन हाँ आप एक्सेस में कुछ भी करेंगे तो वो खराब हो जाएगा, ठीक है। ऐसे तो एक्सेस में अगर आप सिर्फ पूरे बुक्स भी पढ़ते रहेंगे, आप खेलेंगे नहीं, लोगों से मिलेंगे नहीं, तो वो भी खराब है। तो moderation of everything is good. TV में एक अच्छे चैनल्स भी आते हैं, जैसे कि डिस्कवरी चैनल है, डिस्कवरी साइंस है, हिस्ट्री चैनल है, नेशनल जियोग्राफिक चैनल है। तो अच्छी चीजें देख के आप अच्छा भी सीख सकते हो। अगर आप मॉडरेशन में टीवी देखोगे तो अच्छा भी है। तो आ, तो ये सारी चीजें क्या हैं, ये साइंटिफिक टूल्स हैं। टीवी एक साइंटिफिक टूल है, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको यूज कैसे करते हो। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। आ, लेकिन आ, अगर बात खाली पोइट की की जाएगी तो पोइट तो टीवी के कंप्लीटली अगेंस्ट है। उसने पूरी ही पोइम में सिर्फ और सिर्फ बुक्स को एनकरेज किया है। रियलिटी ये है, अगर मॉडरेशन में आप कुछ भी करो तो सब ठीक है। टीवी भी आप देख सकते हो, आप बुक्स भी पढ़ सकते हो, दोनों ही अच्छे हैं, प्रोवाइडेड आप सही बुक्स पढ़ते हो और सही यूज करते हो टीवी का। तो गाइज ये था मेरा ओपिनियन, ये था आज का वीडियो। I hope आपको टीवी ये पूरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर बताएं कि आप नया अगला वीडियो किस टॉपिक पर जाते हैं। Have a nice day, bye bye, take care.